Class third, subject science, chapter second, animals and plants, जानवर और पौधे। ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्य, to help the kids know about similarities and differences between plants and animals. पौधों और जानवरों में समानताएँ और अंतर। How plants and animals are interdependent, कैसे पौधे और जानवर एक दूसरे पर निर्भर हैं। इस लेसन में हम यही सीखेंगे। इन चैप्टर फर्स्ट, अध्याय एक में, you learn about living things and non living things. आपने सजीव और निर्जीव के बारे में सीखा है। You know that animals and plants are living things. तुम जानते हो कि Animals और Plants सजीव हैं। Are all the living things the same? क्या सभी सजीव एक समान हैं? नो, नहीं। They are different from each other in many ways. वे एक दूसरे से कई तरह से अलग हैं। जैसे ह्यूमन, इंसान, मानव लिविंग थिंग्स है, Animals भी हैं, लेकिन हम एक जैसे नहीं हैं। Look at the picture shown here. यहाँ जो चित्र दिखाया गया उसे देखिए। And talk with your partner how they are different. और अपने मित्र से बात कीजिए, अपने दोस्त से बात कीजिए कि ये कैसे अलग हैं। मूवमेंट, गति। Animals move from place to place in search of food, shelter and protection. जानवर एक स्थान से दूसरे स्थान में गति करते हैं भोजन, रहने की जगह और सुरक्षा के खोज में, सुरक्षा की खोज में। Plants do not move. पौधे गति नहीं करते। They remain fixed at one place. वे एक ही जगह स्थिर रहते हैं पूरी जिंदगी, पूरी life. Why do plants not move? पौधे क्यों गति नहीं करते? Since plants make food on their own. जैसे कि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। They do not need to move here and there in search of food. भोजन की तलाश में पौधों को यहाँ वहाँ भटकने की आवश्यकता नहीं है। ब्रीदिंग, सांस लेना। Animals and plants both need air to breathe. जानवर और पौधों दोनों को सांस लेने की हवा की ज़रूरत होती है। Human beings and many animals have lungs for breathing. जानवर और मानवों में लंग्स होते हैं, फेफड़े होते हैं सांस लेने के लिए। फिशेस ब्रीथ थ्रू गिल्स। मछलियाँ गिल्स से, गलफड़ों से सांस लेती हैं। Insects have small pores on their bodies to breathe. कीटों में उनके शरीर में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनसे वो सांस लेते हैं। Plants breathe through stomata on their leaves. पौधे श्वसन करते हैं, सांस लेते हैं पत्तियों में उपस्थित छोटे छोटे छिद्र के द्वारा, जिसको स्टोमेटा कहते हैं, रंध्र कहते हैं। फीडिंग, खाना।
Feeding habits of animals are also different. खाने की जो आदत है वो अलग-अलग जानवरों में अलग-अलग है। We can group animals into herbivores, carnivores and omnivores on the basis of their feeding habits. हम जानवरों को उनके भोजन के आधार पर, किस प्रकार का वो भोजन करते हैं उसके आधार पर तीन हिस्सों में, तीन भागों में बांट सकते हैं: शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। Herbivores. Animals that feed on plants and plant products are called herbivores. जानवर वो जंतु जो पौधे या पौधों के से उपलब्ध होने वाले पदार्थों को खाते हैं शाकाहारी कहलाते हैं। Cow, deer, horse, elephant, hippopotamus etcetera are herbivores. ये सभी क्या हैं? शाकाहारी हैं। कार्निवोर्स, मांसाहारी। Animals that feed only on the flesh of other animals are called carnivores. जानवर जो सिर्फ दूसरे जानवरों का, दूसरे जंतुओं का मांस खाते हैं मांसाहारी कहलाते हैं, जैसे lion, tiger, wolf, snake, crocodile, shark etcetera are carnivores. ये सभी क्या हैं? मांसाहारी। ओमनीवोर्स, सर्वाहारी। Animals that feed on both plants and animals are called omnivores. वही सभी जानवर जो पौधे और जानवर, जंतु, अन्य जंतुओं को खाते हैं ओमनीवोर्स कहलाते हैं, सर्वाहारी कहलाते हैं। Bear, dog and crow are omnivores. ये बियर, डॉग और क्रो क्या हैं? सर्वाहारी। Human beings are also omnivores. मानव भी सर्वाहारी है। मानव दूध भी पीता है और साग सब्जी भी खाता है और मांस भी खाता है, सो सर्वाहारी। A bear is fond of honey and fish. एक भालू को हनी, शहद और मछली बहुत पसंद है। A bear eating fish. Feelings, महसूस करना। Animals have sense organs to feel. जानवरों में भी संवेदी अंग होते हैं, जैसे हम में होते हैं वैसे जानवरों में भी संवेदी अंग होते हैं महसूस करने के लिए। They respond to touch. वे स्पर्श करने पर प्रतिक्रिया देते हैं, उनको पता चलता है कि आपने उन्हें टच किया। They can feel the danger and respond accordingly. वे महसूस करते हैं, खतरा महसूस करते हैं और उसी के अनुसार प्रतिक्रिया करते हैं। What does a bird do when you come close to it? एक चिड़िया, एक पक्षी क्या करती है जब तुम उसके करीब आते हो? It gets scared and flies away. वो डर जाती है और उड़ जाती है। But plants do not have sense organ. लेकिन पौधों में सेंस ऑर्गन नहीं होता, संवेदी अंग नहीं होते। They do not respond to touch except for some plants like mimosa, touch me not. वे स्पर्श पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देते, एक अपवाद है उसको छोड़कर। मिमोसा, टच मी not, छुई का पौधा, उसको छोड़ बाकी सभी पौधों में ऐसा नहीं होता। रिप्रोडक्शन।
प्रजनन, अपने जैसे जीव उत्पन्न करने की क्षमता। Animals reproduce by giving birth to their young ones और बाय लेइंग एग्स। जानवर अपने जैसा जीव उत्पन्न करते हैं या तो बच्चे को जन्म देकर या अंडे देकर। Plants reproduce through seeds. पौधे प्रजनन करते हैं अपने बीज के द्वारा। However some plants also reproduce reproduce through their roots, stems and और लीव्स। इसके अलावा भी कुछ पौधे हैं जो प्रजनन करते हैं जड़ से, तना से और पत्ती से, मतलब इन हिस्सों से दूसरा नया पौधा उनमें उत्पन्न हो जाता है। An ostrich egg is the largest egg in the world. Ostrich शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया में सबसे बड़ा अंडा होता है। ग्रोथ, वृद्धि। Animals and humans grow for a certain period of time. जानवर और मानव एक निश्चित समय के लिए बढ़ते हैं, वृद्धि करते हैं। अ बेबी और a young animal grow to become an adult. एक छोटा बच्चा या एक छोटा जानवर वृद्धि करके बनता है एक वयस्क। Then become old and dies. फिर वो बूढ़ा हो जाता है और मर जाता है। But plants grow throughout their life. लेकिन पौधे जीवन भर, जितना उनका जीवन काल है उतना तब तक वो बढ़ते ही रहते हैं। इंटरडिपेंडेंस, परस्पर निर्भरता, एक दूसरे पर निर्भर होना। Plants and animals depend on each other. पौधे और जानवर एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। Let us see how. आइए देखते हैं कैसे। Plants make their food on their own. पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। Most of the animals eat plants and plant products. ज़्यादातर जानवर पौधे या पौधों के उत्पाद खाते हैं। Animals that feed on the flesh of the other animals also depend on the plants indirectly. वे जानवर जो दूसरे जानवरों का मांस खाते हैं वे भी अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर निर्भर करते हैं। In fact the animals they eat feed on plant. बल्कि जो जानवर का मांस वो खाते हैं वह जानवर पौधे खाता है। किसी शाकाहारी जानवर को मांसाहारी जानवर खा जाते हैं। Plants take in carbon dioxide and release oxygen. पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। Animals take in oxygen and give out carbon dioxide. और जान ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। That's very important thing.
Animals eat the fruits of plants and spread their seeds here and there on land. जानवर पौधों के फल खाते हैं और उनके बीज को यहाँ वहाँ ज़मीन पर बिखरा देते हैं। These seeds grow into new plant. यह बीज नए पौधे में वृद्धि करता है, बढ़ जाता है। Some animals like earthworms live inside the soil. कुछ कीड़े जंतु जमीन में, मिट्टी में रहते हैं, जैसे केचुआ। They make the soil fertile. वे मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं। दस इस प्रकार plants and animals depend on each other. पौधे और जानवर एक दूसरे पर, जंतु एक दूसरे पर निर्भर करते हैं।